इस वीडियो में हम लोग सक्रियता श्रेणी में आने वाले धातुओं के कुछ महत्वपूर्ण नोट को समझेंगे, महत्वपूर्ण बिंदुओं को समझेंगे। तो आइए समझते हैं। पहला नोट में देखिए, सक्रियता श्रेणी में नीचे आने वाली धातुएँ। सक्रियता श्रेणी में जो जो धातुएँ नीचे आती है सबसे कम अभिक्रियाशील होती है, ये अभिक्रियाशील नहीं होता। ये स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है, ये प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती है। उदाहरण के तौर पर गोल्ड यानी कि सोना, सिल्वर यानी चांदी, प्लेटिनम एवं कॉपर, कॉपर यानी तांबा। तो ये कुछ उदाहरण हो गए जो सक्रियता श्रेणी के नीचे आते हैं। सक्रियता श्रेणी की जो चार्ट है उस श्रेणी में नीचे आते हैं और ये प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में पाई जाती हैं। दूसरे नोट की बात करते हैं, कॉपर एवं सिल्वर। कॉपर और सिल्वर जो है अपने सल्फाइड या ऑक्साइड के अयस्कों के रूप में भी संयुक्त अवस्था में पाए जाते हैं। मतलब यहाँ देखने को मिला है कि कॉपर और सिल्वर जो है ना, प्रकृति में सल्फाइड अयस्क के रूप में या ऑक्साइड के रूप में, सल्फाइड के रूप में या ऑक्साइड के रूप में संयुक्त अवस्था में भी पाए जाते हैं। देखिए मुक्त रूप से तो पाए जाते हैं, मगर ये भी देखने को मिला है सल्फाइड या ऑक्साइड जैसे अयस्क के संयुक्त अवस्था में भी पाए जाते हैं। तीसरे नोट की बात करते हैं, सक्रियता श्रेणी में सबसे ऊपर की धातुएँ जैसे कि पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम एवं एल्युमिनियम इतनी अधिक अभिक्रियाशील होती है, मतलब ये बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील है, ये कभी भी स्वतंत्र तत्व के रूप में नहीं पाई जाती। ये प्रकृति में स्वतंत्र रूप में पाया ही नहीं जाता क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अभिक्रियाशील होती है, तुरंत किसी से न किसी से अभिक्रिया करता है, इसीलिए ये स्वतंत्र तत्व के रूप में नहीं पाए जाते। अब हम लोग आगे की नोट पर पढ़ते हैं। देखिए सक्रियता श्रेणी के मध्य की धातुएँ जो बीच में आता है, जैसे कि जिंक, आयरन, लेड आदि, ये कुछ ऐसी तत्व हैं जिसकी अभिक्रियाशीलता मध्यम होती है। मतलब ना तो बहुत अधिक अभिक्रियाशील है ना ही बहुत ही कम, ये मध्यम कैटेगरी में आता है।
पृथ्वी की भूपर्पटी में यानी कि पृथ्वी की ऊपरी परत में ये मुख्यतः या तो ऑक्साइड के रूप में पाए जाते हैं, या तो सल्फाइड के रूप में पाए जाते हैं, या तो कार्बोनेट के रूप में पाए जाती है। मतलब ये तीनों रूपों में इन, ये सभी देखने को मिल जाता है, ऑक्साइड के रूप में, सल्फाइड के रूप में, कार्बोनेट के रूप में। अब हम लोग धातुओं का वर्गीकरण करेंगे। धातुओं का वर्गीकरण, तो देखिए अब हम लोग यहाँ पर अभी धातुओं का जो वर्गीकरण करेंगे वो अभिक्रियाशीलता के आधार पर। तो अभिक्रियाशीलता के आधार पर हम धातुओं को निम्नलिखित तीन वर्गों में विभाजित कर सकते हैं। जो बहुत ही कम अभिक्रियाशील है वो निम्न अभिक्रियाशील धातुएं कहलाएगी, निम्न अभिक्रियाशील धातुएं। जिसकी अभिक्रियाशीलता मध्य है तो वो मध्य अभिक्रियाशील धातुएं कहलाएगी, और जो बहुत अधिक अभिक्रियाशील हैं वो उच्च अभिक्रियाशील धातुएं कहलाएगी। तो हम धातुओं को तब तीन वर्गों में यहाँ देखिए बांटे हैं। पहला निम्न अभिक्रियाशील धातुएं, दूसरा मध्य अभिक्रियाशील धातुएं और तीसरा उच्च अभिक्रियाशील धातुएं। अब बात करेंगे गैंग किसे कहते हैं। गैंग तो ध्यान से देखिएगा, पृथ्वी से खनित, जिसे खनन करके निकाला गया है अयस्क, तो जो अयस्क को पृथ्वी से खनित करके निकालते हैं उसमें क्या होता है, मिट्टी, रेत आदि जैसी कई अशुद्धियां होती हैं, कई अशुद्धियां उसमें मौजूद होती है और जिन्हें गैंग कहते हैं। तो इन्हीं अशुद्धियों को गैंग कहते हैं। अब समझेंगे अयस्कों का असमृद्धीकरण क्या है। तो समझिएगा, अयस्क में कुछ अशुद्धियां होती, ये तो हम लोग समझे हैं कि जब अयस्कों को जमीन से खनित करके निकाला जाता है तो उसमें अशुद्धियां होती हैं जिन्हें गैंग कहते हैं। इन अशुद्धियों को हटाकर शुद्ध धातु प्राप्त करना ही अयस्कों का असमृद्धीकरण कहलाता है। तो अशुद्धियां जब हटा देते हैं जिससे हमें शुद्ध धातु प्राप्त होता है, तो इसी को ही अयस्कों का असमृद्धीकरण कहते हैं।